चदरपूर में एक कमा ने अपनी 12 साल की बेटी की कुलहारी मार कर हत्या कर दी। मामला सामने आने के बाद पुरे इलाके में संसनी फैल गई। पुलिस ने आरोपी मा को गिरफतार कर लिया है। चदरपूर के भगमवा थाना के पुत्री खेरा गाओं में एक कमा ने कुलहारी से वार करके अपनी 12 साल की बेटी को मौत के घाट उतार दिया। जिस वक्त आरोपी महिला ने इस घटना को अंजाम दिया उस समय उसका पती काम के सिलसिले से घर से दूर था। वही उसकी बेटी और 9 साल का बेटा घर में ही सो रहे थे। तब ही आरोपी महिला ने कुलहारी से 5 बार अपनी बेटी की गरदन पर वार किया। जिससे उसकी मौके पर ही मौत होगी। घटना देख बेटा घर से बाहर भागा और महले वालों को घटना के बारे में बताया। मामला सामने आने के बाद पुरे इलाके में संसनी मज़ गई। पुलिस ने आरूपी मा को हिरासत में लेकर आगे की कारवाई शुरू कर दी है। आरूपी मा की मानसिक हालत कमजोर है जिसका लंबे समय से इलाज चल रहा है। अब भगवा छेतन तरगत कल रात की घटना है जिसमें की एक मा ने अपनी बारा साल की पुत्री की कुलाड़ी से वार करके हत्या कर दी है और इस बच्ची का पिता जो है दिल्ली काम पर गया हुआ था। मा के बारे में बताया गया है कि मा मानसिक रूप से अस्वस्थ थी और इसका लंबे समय से इलाज चल रहा था और कल उसी आवेश में या जो भी कहलें उसने अपनी पुत्री की हत्या कर दी है और इस सम्मन में थाना बगवा में धारा 302 आईपीसी के तहत प्रक्रण पंज आप देख रहे हैं डखल न्यूज